Hello my dear students, आज हम लोग census 2011 यानी जनगणना 2011 का MCQ लगाएंगे, जो कि एग्जाम में बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो आ चुके हैं प्रीवियस ईयर पेपर में, वो हमने यहाँ पे लिया है। और जानते हैं हर 2011 में जनगणना हुई थी, वो हर 10 साल में जनगणना होती है। 2021 में होनी थी लेकिन ड्यू टू कोरोना ये नहीं हो पाई थी। अब जो जनगणना होगी आगे हम लोग देखेंगे और नए वाली जनगणना को भी पढ़ेंगे। तो 2011 जनगणना अभी चल रही है और इसी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में अभी पुटअप किए जा रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? सबसे अधिक जनसंख्या किस शहर की है? ऑप्शन है दिल्ली नगर समूह, कोलकाता नगर समूह, चेन्नई नगर समूह या मुंबई नगर समूह। यहाँ पे जो आंसर आपका होगा डी, यानी D will be the correct answer. यहाँ पे देखिए आपका आंसर लिखा हुआ है, तो डी आंसर सही होगा। पहला क्वेश्चन मैंने बताया कि इस तरह से क्वेश्चन रहेगा और इस तरह से आंसर यहाँ पे लिखा होगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपके पास है कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? अनुसूचित जनजाति नहीं, अनुसूचित जाति वाला राज्य, सबसे अधिक अनुसूचित जाति वाला राज्य कौन सा है? <clears throat> ऑप्शन आपके पास है मेघालय, मिजोरम, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। आपके पास इतने सारे ऑप्शन हैं, उसमें से आपको बताना है कि कौन सा जो स्टेट है यानी राज्य है जिसमें सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति है, शेड्यूल कास्ट सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा आंसर नंबर सी, यानी उत्तर प्रदेश, यूपी। यूपी में सबसे अधिक जो है अनुसूचित जाति है। और फिर अनुसूचित जनजाति कहाँ पे है? तो अनुसूचित जनजाति है मध्य प्रदेश में यानी एमपी में, लेकिन अनुसूचित जाति उत्तर प्रदेश में और जनजाति मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है थर्ड, 2011 की जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश का शिक्षा प्रतिशत सर्वाधिक है? यानी लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है, लिटरेसी रेट साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है योजना के अनुसार। ऑप्शन है दिल्ली, पुदुचेरी, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। इसमें से आपको चारों में से एक ऑप्शन बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो आंसर जो सही होगा वो आंसर नंबर सी यानी लक्षद्वीप। लक्षद्वीप जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी लक्षद्वीप में लिटरेसी रेट साक्षरता दर सर्वाधिक है केंद्र शासित प्रदेशों में, यूनियन टेरिटरीज में। बात करें यूनियन टेरिटरीज की, तो यूनियन टेरिटरीज की संख्या करंट में 8 है हमारे देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4, <clears throat> Bharat की सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला, भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस जिले की है? चेन्नई, उत्तर पूर्वी, पूर्वी दिल्ली या फिर थाने की। तो अब चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो आपका इसका आंसर नंबर है डी, दैट मीन्स थाने की। थाने की जनसंख्या, जिला की जनसंख्या सबसे ज़्यादा यहाँ पे है, तो Thane will be the correct answer.
आफ्टर दैट वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य, यानी जनसंख्या के आधार पर दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा किस राज्य की जनसंख्या है? आपके पास ऑप्शन है बिहार, बंगाल, महाराष्ट्र और राजस्थान। चार ऑप्शन है। इस ऑप्शन में आपका आंसर बताना है और ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट आंसर है, दैट मीन्स महाराष्ट्र। यानी उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र का नंबर है। सबसे पहला जो जनसंख्या मामला में है उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र के बाद बिहार है और बिहार के बाद आपका वेस्ट बंगाल है। तो दूसरे सबसे बड़ा जो राज्य है वो कौन सा है? महाराष्ट्र है, दैट मीन्स सी। भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है, यानी राज्यों में ऑप्शन है नागालैंड, सिक्किम, गोवा एंड अरुणाचल प्रदेश। ये आपके इतने राज्य हैं। राज्यों में बताना है कि सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य, सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य हमने बताया यूपी, तो वैसे ही बताना है सबसे कम जनसंख्या। सबसे कम जनसंख्या आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी है, तो ऑप्शन नंबर बी यानी सिक्किम। सिक्किम की जनसंख्या जो है सबसे कम है और सबसे ज़्यादा कहाँ की है? तो यूपी की है। भारत की प्रथम जनगणना कब प्रारंभ हुई थी? क्वेश्चन नंबर सेवन है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से है। तो भारत की प्रथम जनगणना कब स्टार्ट हुई थी? ऑप्शन नंबर अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ इक्यानवे और अठारह सौ चौरानवे। चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। भारत की प्रथम जनगणना कब प्रारंभ हुई थी? अठारह सौ बहत्तर में। ऑप्शन नंबर ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। आपके पास आंसर आप देखेंगे, आंसर नंबर ए यानी अठारह सौ बहत्तर में जो पहली जनगणना, प्रथम जनगणना हुई थी वो अठारह सौ बहत्तर में स्टार्ट हुई थी। इस समय लॉर्ड मेयो का शासनकाल था। और नियमित जनगणना अगर बात करें कि हर दस वर्ष पर जो जनगणना शुरुआत करी गई थी तो वो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में करी गई थी अठारह सौ इक्यासी में। तो भारत की पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर में और प्रथम नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी में हुई थी लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता केरल में है, जिसके बाद स्थान किसका है? यानी दूसरे नंबर पर सर्वाधिक साक्षर जिला कौन, साक्षर राज्य कौन सा है? जनगणना के अनुसार सब केरल के बाद दूसरे नंबर पर कौन है? ऑप्शन है चंडीगढ़, दिल्ली, मिजोरम, पुदुचेरी। यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या साक्षरता वाला राज्य तो केरल है और केरल के बाद दूसरे नंबर पर सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य आपको दिखेगा मिजोरम। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है आपका Mizoram, that means C option यहाँ पे करेक्ट होगा, Mizoram will be the correct answer. Next question, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या का कितने प्रतिशत शहरों में रहता है?
यानी कितने परसेंट जनसंख्या जो है शहर में, सिटीज में रहती है। ऑप्शन नंबर है twenty seven point eight zero percent, thirty one point four zero percent, twenty three point three percent, thirty six point two zero percent. तो ऑप्शन ए बी सी आपके पास दिए हुए हैं। पूछा क्वेश्चन क्या है कि सर्वा जनसंख्या कितने परसेंट जनसंख्या हमारे शहरों में रहती है और कितने परसेंट गांव में रहती है। तो यहाँ पे जाना है शहरों की जनसंख्या, तो कितने परसेंट लोग शहर में रहते हैं अकॉर्डिंग टू census 2011 के अनुसार। तो यहाँ आप देखेंगे option number B, that means thirty one point one four percent जो है वो शहरी जनसंख्या है। बाकी रिमेनिंग बची, रिमेनिंग कितनी बची है, तो मान के चलिए कि 69% जो जनसंख्या है, या फिर आप कह सकते हैं कि 30% जनसंख्या शहरों में निवास करती है और 70% संख्या गांव में निवास करती है। तो 30 और 70 का रेशियो अभी चल रहा है, अभी तो बढ़ गया होगा, ये 2011 जनगणना के अनुसार है। तो 31.14% हमारी जनसंख्या का शहरों में निवास स्थान बना हुआ है, निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जनसंख्या के अनुसार शहरों के निम्न से कौन सा क्रम सही है। जनसंख्या के अनुसार बताना है सही क्रम। मुंबई है, कोलकाता है, दिल्ली है, चेन्नई है, कोलकाता है, मुंबई है, दिल्ली है, चेन्नई है, दिल्ली कोलकाता चेन्नई मुंबई, या दिल्ली चेन्नई मुंबई कोलकाता। शहरों में ये शहर के हिसाब से बताना है। तो ऑप्शन यहाँ पे देखेंगे कि सबसे बड़ा जो ऑप्शन यहाँ पे होगा आपका करेक्ट, यहाँ पे हम लोग देख रहे थे क्वेश्चन नंबर सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य हो गया था, ये भी हो गया था और ये क्वेश्चन था। उसके बाद टेन नंबर क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे थे। टेन नंबर क्वेश्चन का आंसर जो आपको मिलेगा आंसर नंबर ए है, दैट मीन्स मुंबई, उसके बाद कोलकाता, उसके बाद दिल्ली, उसके बाद चेन्नई। सबसे ज़्यादा मुंबई में है, मुंबई के बाद कोलकाता में सबसे ज़्यादा है, कोलकाता के बाद दिल्ली में, दिल्ली के बाद चेन्नई में सबसे ज़्यादा जनसंख्या सबसे ज़्यादा, उसके बाद डिक्रीजिंग ऑर्डर में है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य, दूसरे नंबर पर सबसे अधिक जनसंख्या किस राज्य की है, आपको ये बताना है। Option number A, B, C और डी, चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। तो हमने बताया था कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश है, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है, तीसरे नंबर पे खुद बिहार है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वहाँ पे सी हो जाएगा, यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो कहाँ पे है तो महाराष्ट्र में दूसरे नंबर पे जनसंख्या है, महाराष्ट्र के उत्तर प्रदेश के बाद। उसके बाद नंबर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में जो है निम्नलिखित देश समूहों में किनकी जनसंख्या उत्तर प्रदेश से कम है। <clears throat> ये जनसंख्या इसको मिला करके भी उत्तर प्रदेश से कम है जनसंख्या इन, इन देशों की। ये देशों का समूह दिया हुआ है, इन देशों को मिला दिया जाए तभी उत्तर प्रदेश से कम ही जनसंख्या आएगी। यहाँ पे एक सौ इक्कीस करोड़ में लगभग बीस करोड़ जनसंख्या कहाँ की है, उत्तर प्रदेश की ही जनसंख्या होती है पूरे भारत में दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार।
Bangladesh, Pakistan, Japan, Bangladesh, Brazil, Japan, Bangladesh, Brazil, Japan, Nigeria और इंडोनेशिया, जापान, जर्मनी। तो ये हमें बताना है। यहाँ पे आंसर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर इसका आंसर जो होगा आंसर नंबर ए है, यानी बांग्लादेश, पाकिस्तान और जापान। बांग्लादेश, पाकिस्तान और जापान इनको मिला दिया जाए तो भी उत्तर प्रदेश की जनसंख्या इन तीनों से ज़्यादा ही है, बांग्लादेश, पाकिस्तान और जापान। 2011 की जनगणना के अनुसार उच्चतम दशकीय वृद्धि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा वृद्धि जनगणना जो दस वर्षों में होती है तो दस वर्ष में सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि करने वाला राज्य कौन सा है, यानी कौन सा इसमें सबसे ज़्यादा दिखाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके पास ऑप्शन चार है, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, त्रिपुरा एंड उत्तर प्रदेश। तो सबसे ज़्यादा जो दशकीय वृद्धि हुई है वो मेघालय में देखने को मिलता है, मेघालय। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो ऑप्शन है वो मेघालय है नंबर टू पे, यानी B option will be the correct. यहाँ पे जो ऑप्शन है बी वाला करेक्ट है, मेघालय में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि है, दशकीय वृद्धि सबसे ज़्यादा हुई है। क्वेश्चन नंबर उसके बाद फोर्टीन हम लोग देखेंगे, 2001 से 2011 के दौरान निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में साक्षरता में वृद्धि सर्वाधिक दर्ज की गई है? 2001 से यानी 10 वर्षों में सबसे ज़्यादा साक्षरता वृद्धि दर देखने को मिली है बिहार में, गुजरात में, राजस्थान में या उत्तर प्रदेश में। तो ऑप्शन आपके पास यहाँ पे ए है, यानी बिहार में सबसे ज़्यादा साक्षरता वृद्धि दर दर्ज की गई है, बिहार में सबसे ज़्यादा हुई है 2001 से लेकर के अगर 11 के बीच में देखा जाए तो। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हम लोग देखेंगे, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का कौन सा प्रदेश ऐसा है जहाँ स्त्रियों की संख्या पुरुषों से अधिक है? स्त्रियों की संख्या दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार देखा जाए तो स्त्रियों की संख्या ज़्यादा है और पुरुषों की संख्या कम है, यानी फीमेल्स यहाँ पे ज़्यादा हैं और मेल की संख्या क्या है, कम है। ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका और उत्तर हिमाचल प्रदेश। इन चारों में ऑप्शन नंबर आपका ए है, दैट मीन्स केरला। केरला में आप जानते ही हैं कि सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो है, यहाँ पे फीमेल सबसे ज़्यादा है, तो पूरे भारत में फीमेल का सेक्स रेशियो जो है यहाँ पे ज़्यादा है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पे। इसके बाद फिर सिक्सटीन नंबर आपको दिखेगा क्वेश्चन, भारत में दस दस वर्षीय जनगणना विधिवत रूप से किस वर्ष से प्रारंभ की गई थी? यानी प्रत्येक दस वर्षों से जनगणना का कार्यक्रम लगातार नियमित रूप से कब होने लगा था? ऑप्शन है आपका अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, उन्नीस सौ एक और उन्नीस सौ इक्यानवे। अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में बताया था आपको कि सबसे पहले जनगणना जो हुई थी अठारह सौ बहत्तर में हुई थी लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। दूसरी बार जो जनगणना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में हुई थी और यही नियमित जनगणना है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। तो अठारह सौ इक्यासी की जनगणना जो है नियमित जनगणना की जाती है और इसके बाद दस वर्षों से लगातार करती आ रही है।
सत्रहवें नंबर हम देखेंगे यहाँ पे, भारत की जनगणना 2011 के आंकड़ों के आधार पर निम्नलिखित में से किस एक की जनसंख्या न्यूनतम है? इसमें से देखेंगे कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या, कम जनसंख्या मानी सबसे कम जनसंख्या किसकी है इन ऑप्शंस में ए बी सी डी में, चंडीगढ़, मिजोरम, पुदुचेरी या सिक्किम। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही आंसर आपका हो जाएगा डी, यानी that means Sikkim. Sikkim की जो है सबसे कम है। निम्नलिखित में से किस एक राज्य में साक्षरता का सर्वोच्च स्तर है? ऑप्शन है मिजोरम, पश्चिम बंगाल, गुजरात या पंजाब। इन्हीं ऑप्शंस में आपको देखना है कि एक राज्य में साक्षरता का सर्वोच्च स्तर सबसे ज़्यादा इनमें से कौन साक्षरता है। तो इसमें से ऑप्शन नंबर ए होगा, that means Mizoram. साक्षरता सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? तो मिजोरम में है। पश्चिम बंगाल, गुजरात और पंजाब के से मिलाया जाए तो सबसे ज़्यादा मिजोरम में ही आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हमें 19 देखना है कि भारत की जनसंख्या को संगठित करने वाले मुख्य प्रजातीय समूह द्रविड़, आर्य और मंगोल हैं। तो मंगोल कहाँ रहते हैं? पश्चिम भारत में, दक्षिण भारत में, उत्तर पूर्वी भारत में, दक्षिण भारत में। संगठित करने वाले मुख्य प्रजातीय में द्रविड़, आर्य और मंगोल हैं। तो मंगोल जो है इनका निवास स्थान कहाँ पे है? तो मंगोल का निवास स्थान सी यानी उत्तर पूर्वी भारत में है। उत्तर पूर्वी भारत में से ये बिलोंग करते हैं। उसके बाद भारत में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? आपने देखा था कि मुंबई, बृहत्तर मुंबई सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला था। तो सबसे न्यूनतम जनसंख्या आपको बताना है यहाँ पे, सबसे जिला कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा, वो आपका शहर था। तो सबसे न्यूनतम अन्न है, लेह है, लॉलिंग है, दिबांग घाटी है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ट्वेंटी का हो जाता है डी, यानी दिबांग घाटी में न्यूनतम जनसंख्या डिस्ट्रिक्ट है। दिबांग जो डिस्ट्रिक्ट है वो सबसे न्यूनतम जनसंख्या वाला डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है। भारत की 2011 जनगणना के अनुसार भारत में पुरुष तथा महिला साक्षरता दर में न्यूनतम अंतर किस राज्य में है? भारत पुरुष तथा महिला साक्षरता दर में कम से कम अंतर किस राज्य का है? इसमें ऑप्शन बताना है आंध्र प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश और मिजोरम। ये न्यू क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह से से भी क्वेश्चन आ सकता है। भारत में पुरुष और महिला साक्षरता दर में अंतर बताना है। तो ये आपके पास जो ऑप्शन ये दिखेगा, ऑप्शन नंबर जो है ये सब हम लोग कर लिए थे। अरुणाचल प्रदेश का भी हो गया था, ये भी हो गया था। भारत में दस की वृद्धि हो गई थी, जनसंख्या न्यूनतम थी, मिजोरम का भी हम लोगों ने देख लिया था। और इसके बाद न्यूनतम जनसंख्या वाला दिबांग घाटी ये भी हम लोगों का हो गया था। और ये होना था ऑप्शन नंबर बी यानी केरला है। महिला और पुरुष साक्षरता में सबसे कम अंतर देखा जाए तो केरला में। केरला की जनसंख्या 2011 के अनुसार जो सेंसस हुआ था लगभग 94 परसेंट यहाँ की साक्षरता दर है केरल की। उसके बाद 22 क्वेश्चन हम देखते हैं। 22 क्वेश्चन में क्या निम्नलिखित में से महिला साक्षरता दर अधिकतम है? इसमें से सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता कहाँ पे है? चंडीगढ़ में, दिल्ली में, मिजोरम या पुदुचेरी में? तो सबसे ज़्यादा जो महिला साक्षरता दर जो है वो सबसे ज़्यादा ऑप्शन में आप देखेंगे सी नंबर पे, यानी मिजोरम। मिजोरम बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा।
आफ्टर दैट तेईस में जनसंख्या पिरामिड की आकृति जनसंख्या की विशेषताओं को प्रतिबिंबित करती है। तो भारत में पिरामिड की आकृति कैसे हो, कैसी है? घंटाकार और शीर्ष के अनुसार है या फिर संकीर्ण आधार शुंडाकार शीर्ष, विस्तृत आधार शुंडाकार शीर्ष या संकीर्ण आधार या फिर संकीर्ण शीर्ष होता है। जनसंख्या पिरामिड की आकृति जनसंख्या की विशेषताओं को प्रतिबंधित करती है, तो किस प्रकार की यहाँ पे है? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है यहाँ पे, विस्तृत आधार और शून्याकार शीर्ष, आधार उसका विस्तृत है और यहाँ पे देखेंगे अब आधार और इसका इस तरह से बनाया गया है पिरामिड, ये होता है उसका शीर्ष। ट्वेंटी फोर है, भारत आज जनसंख्या संक्रमण के किस चरण में है? जनसंख्या जो संक्रमण चल रहा है किस उच्चतम जन्म दर तथा उच्च मृत्यु दर, उच्च जन्म दर, निम्न मृत्यु दर, उच्च जन्म दर, गिरती मृत्यु दर और निम्न दर गिरती मृत्यु दर। तो यहाँ पे देखेंगे ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट है। दैट मीन्स उच्च जन्म दर तथा गिरती मृत्यु दर है यहाँ पे। चूँकि अभी हम लोग ज़्यादा एडवांस हो गए हैं, मेडिकल ट्रीटमेंट ज़्यादा होती है, हॉस्पिटल ज़्यादा खुल गए हैं, मेडिसिन ज़्यादा अवेलेबल हैं, एम्बुलेंस वगैरह ज़्यादा अवेलेबल हैं, तो उच्च जन्म दर उच्च हो गया है और मृत्यु दर में गिरावट आई है। तो सी नंबर। भारत में लिखित में से किस जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? ये हमने बताया था। भारत में लिखित किस जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? ऑप्शन आपका उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली और चंडीगढ़। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व आपका किस शहर का बताना है? तो दिल्ली का, सी का। यानी दिल्ली में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व देखा जाता है ये तीनों को मिला करके, क्योंकि यहाँ यूनियन टेरिटरी और राज्य नहीं पूछ रहा है, इसमें आपको मिला करके ही बताना है। तो सबसे ज़्यादा जो है जनसंख्या घनत्व कहाँ की है? दिल्ली की है। वैसे राज्यों में पूछता है तो राज्यों में बिहार की है, और ओवरऑल पूछता है तो ओवरऑल किसकी है? दिल्ली की है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सिक्स आता है, जनगणना दो हज़ार ग्यारह के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? भारत का जनसंख्या घनत्व तो तीन सौ बयासी है। उन्नीस सौ इक्यानवे जनगणना के बाद सर्वाधिक लिंगानुपात दो हज़ार ग्यारह में रहा। नेक्स्ट ऑप्शन करता है दो हज़ार एक में महिला साक्षरता पुरुषों की तुलना में वृद्धि हुई है और साक्षरता की गणना करने में दस वर्ष से अधिक आयु के बच्चों को शामिल किया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे देखेंगे, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे जो है असत्य है, क्योंकि साक्षरता का दस वर्ष से अधिक आयु की नहीं बल्कि सभी की जनगणना की जाती है। जनगणना करते समय सात वर्ष और अधिक आयु के बच्चों को उसमें शामिल किया जाता है, यानी छः वर्ष से जो अधिक बच्चे होते हैं या फिर सात वर्ष से जो अधिक बच्चे हैं उनको इस बच्चे जनगणना में शामिल किया जाता है, यानी सात वर्षों से अधिक की जनसंख्या वाले बच्चों को जनगणना में साक्षरता में शामिल कर लिया जाता है, सभी चीज़ों में शामिल किया जाता है इनको।
जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व का सही अवरोही क्रम बताइए। और मतलब अवरोही मतलब होता है घटते क्रम में। जनसंख्या का जो घटता क्रम है वो बताना है। बिहार बंगाल केरल, बिहार बंगाल केरल, बिहार बिहार केरल, बंगाल बिहार केरल या केरल बिहार बंगाल। आपके पास चार ऑप्शंस हैं, तो घटते क्रम में अवरोही में बताना है। ऑप्शन आपका ए करेक्ट है यहाँ पे, यानी बिहार बंगाल और केरला। तो जनसंख्या का जो घनत्व है वो घनत्व क्रम में है बिहार में, बंगाल में और केरला में, दैट मीन्स पहला नंबर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, यही ग्यारह जनगणना के अनुसार भारत में तीसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? सबसे तीसरे नंबर पर तो महाराष्ट्र, बंगाल, आंध्र प्रदेश और बिहार। तो सबसे ज़्यादा तीसरे नंबर पे जनसंख्या कहाँ की ज़्यादा है? तो आपको ऑप्शन दिया हुआ है। तो तीसरे नंबर पे हमने बताया था, सबसे नंबर पे यूपी है, यूपी के बाद महाराष्ट्र है, बिहार है। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या में बिहार है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत बताना है आपको? 2011 के अनुसार भारत में महिला साक्षरता चौंसठ दशमलव तिहत्तर परसेंट तिरसठ परसेंट है। पंजाब और मणिपुर में महिला साक्षरता बराबर है। उत्तर प्रदेश में भारत की कुल जनसंख्या का 22 परसेंट हिस्सा रहता है। भारत में सबसे लिंगानुपात उन्नीस सौ एक की जनगणना में था। तो यहाँ पे बताना है कौन सा गलत है। तो गलत यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी है। उत्तर प्रदेश में भारत की कुल जनसंख्या का कितना परसेंट लोग निवास करते हैं, यहाँ दिया हुआ है बाईस परसेंट, जबकि पूरे भारत में, भारत के उत्तर प्रदेश में भारत की कुल जनसंख्या का सोलह दशमलव पचास परसेंट हिस्सा रहता है, यानी साढ़े सोलह परसेंट लोग केवल उत्तर प्रदेश में ही रहते हैं भारत के कुल जनसंख्या का, यानी सोलह दशमलव पाँच परसेंट लोग, साढ़े सोलह परसेंट लोग। किस प्रदेश में भारत की सबसे अधिक ग्रामीण जनसंख्या रहती है? सबसे अधिक जो है ग्रामीण गांव के लोग सबसे ज़्यादा रहते हैं किस प्रदेश में? हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर मध्य प्रदेश। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका आंसर है हिमाचल प्रदेश एचपी। हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक जनसंख्या जो है निवास करती है। तो आज हम लोग यहीं तक रहने देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन MCQ आएंगे, तो इसको लगाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो क्वेश्चंस आपको नए लगेंगे उसको नोट कर लीजिएगा। Thank you and best of luck, bye.